सब्सक्राइब कीजिए इंफराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इंफराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चली शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि सीट कंपनी ने अपने लेटेस्ट एलेक्टरिक स्कूटर को लांच कर दिया है स्पैन की आटो मॉवाइल कंपनी सीट ने हाल ही में एक नया स्कूटर MOE स्कूटर 125 लांच किया है इसके अलावा कंपनी ने MOE के के स्कूटर 65 को भी लांच किया है सीट वाल्क्स वेगन गुरूप की एक यूनिट है जिसने 2019 के आखिर में एलेक्ट्रिक टू वीलर सेग्मेंट में आने का एलान किया था इसका हेड आफिस बार्सिलोना में है कंपनी ने इस इसकूटर की कॉंसेट का खुलासा बार्सिलोना स्मार्ट सिटी एक्स्पो वर्ल्ड कॉंग्रेस में किया था सीट MOE स्कूटर 125 दो वेरियंट में लांच किया जाएगा इसमें एक वेरियंट को पर्सनल यूज के लिए और दूसरे को शेरिंग सर्विस के लिए पेश किया गया है इस इलेक्ट्रिक स्कूटर की बैटरी की बात करें तो सीट का पहला इलेक्ट्रिक स्कूटर स्कूटर में 9 किलोवाट की इलेक्ट्रिक मॉटर दी गई है जिसे रियल वील के साथ जोड़ा गया है मॉटर में 5.6 किलोवाट लीथियम आयन स्वेप वेल बैटरी लगाई गई है इस बैटरी को स्कूटर से निकाला जा सकता है और घर में भी चार्ज किया जा सकता है फुल चार्जिंग होने पर यह स्कूटर 125 किलोमीटर तक की दूरी तै कर सकेगा स्पीड की बात करें तो सीट एमो का दावा है कि यह एलेक्ट्रिक स्कूटर 3.9 सेगिंड में 0 से लेकर 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पकड़ लेता है स्कूटर का टॉप स्पीड 95 किलोमीटर पर आवर है इस एलेक्ट्रिक स्कूटर में रिवर्सिंग गियर के साथ तीन राइड मोड दिये गए हैं सीटी स्पोर्ट और इको जैसे मोड्स मिलते हैं डिजाइन की बात करें तो सीट एमोई स्कूटर 125 स्कूटर को अर्बन एरियास के लिए आसान और जादा सुबिदा जनक बनाने के लिए डिजाइन किया गया है राउंड हेंड लेंप, लंबी विंड स्क्रीन और ऐसी मेट्रिकल इंस्टूमेंट कंसोल दिया गया है इससे स्कूटर को काफी यूनिक डिजाइन मिलता है इसके साथ ही इसमें LED लाइट्स भी दी गई हैं स्कूटर में दी गई बैटरी को फुट बोर्ड और रियल वील के बीच बहुत स्मार्ट तरीके से रखा गया है इस डिजाइन की वज़ा से सीट के नीचे इतनी जगा निकल गई है जिसमें छोटे जिससे दो छोटे आंका के हेलमेट को बहुत आसानी से रखा जा सकता है फीचर्स की बात करें तो MOE स्कूटर 125 में ब्लुटूथ कनेक्टिविटी जियो फैंसिंग टेकनोलोजी डिजीटर इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया गया है इसके अलावा स्कूटर के लोकेशन को आसानी से ट्रैक किया जा सकता है स्कूटर के साथ डिजीटल शेरेबल चाबी मिलती है इस खास फीचर की मदद से असल चाबी के बिना ही आख किसी को भी अपने स्कूटर की सवारी करने के इजाज़त दे सकते हैं सीट मोई स्कूटर 125 की यूरोप में लॉंचिंग जुलाई में होगी फिलाल सीट के स्कूटर इंडियन मार्केट में अबिलेबल नहीं है इंडिया में यह कंपनी अभी बिजिनेस नहीं करती है इसे देखते हुए इस स्कूटर को इंडिया में लॉंच की जाने की उम्मीद फिलाल नहीं दिखती है MOEK के स्कूटर 65 भी पेश किया है कंपनी ने MOEK के स्कूटर 65 को भी पेश किया है इसमें एक shareable last metric connectivity option के रूप में दिया गया है इसमें 350 watt electric motor और 551 watt battery pack दी गई है इस स्कूटर की top speed 20 km per hour है यह स्कूटर एक बार full charge करने पर 65 km की दूरी तै करता है तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आप कोई वीडियो समझ में आ गया होगा अगर future में आप इसी type की और वीडियो दिखना चाहते हैं तो please हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जोड़े रहे हमारे चैनल के साथ और अगर आप कोई सुजाब सेशन देना चाहते हैं तो comment box में comment करना बिल्कुल ना भूले हैं और साथ के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूले हैं इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आप से नई वीडियो में थैंक्स फर वाचिंग इस वीडियो थैंक्स